हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग देखने वाले हैं एक्सरसाइज 11.2 से question number 7। Triangle ABC is right angled at A. ये एक ट्रायंगल है ABC, ABC right angle A पर है, मतलब ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। और यहाँ बना भी हुआ है, ए पर राइट एंगल है। AD is perpendicular to BC। AD जो है वो परपेंडिकुलर है, मतलब सीधी खड़ी है किस पर, BC पर। तो BC base हो जाएगी, AD height हो जाएगी। If AB is equal to 5 centimetre, BC is equal to 13 centimetre, AC is equal to 12 centimetre. इनकी हाइट दिया हुआ है, जो यहाँ लिखा हुआ है वही दिया हुआ है। AB 5 है, BC 13 है और AC कितना है 12, वही दिया हुआ है। Find the area of triangle ABC, इसका एरिया पता करना है। ट्रायंगल के एरिया का फार्मूला हम लोग जानते हैं, निकाल लेंगे। Also find the length of AD, और ये AD की लेंथ भी पता करना है, ठीक है। अब आपको पता है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है। Area of triangle ABC ABC लिखता हूँ, होता है 1/2 इंटू बेस इंटू हाइट, यही होता है ना एरिया ऑफ ट्रायंगल। अब आप ये सोच रहे होंगे सर कि हाइट तो दिया ही नहीं है, AD height है और वही पूछ भी रहा है AD की लेंथ, तो कैसे करेंगे? तो आप ये ध्यान दो बेटा कि यहाँ पर परपेंडिकुलर बन रहा है, जहाँ 90 डिग्री होता है वहाँ परपेंडिकुलर बनता है। राइट एंगल ट्रायंगल में हमेशा एक लाइन परपेंडिकुलर होती है, बशर्ते ये ऐसा दे दिया है घुमा करके आपको ये लग नहीं रहा है कि ये 12 जो है वो हाइट है। 12 या 5 इन्हीं में से एक हमारी हाइट हो जाएगी, ठीक है। इसी को अगर हम थोड़ा सा घुमा दें, ऐसा बना दें, देखो मैं थोड़ा सा अगर इस फिगर को घुमा दूं, ये हमने ऐसा घुमा दिया है, तो ये हो गया ए और नहीं ए, ये हो गया ए, ए पे राइट एंगल है ना, ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ये सी हो जाएगा, ठीक है। ए बी कितना है 5 सेंटीमीटर, ये है 12 सेंटीमीटर, ए सी देखो ए सी 12 हो गया और बी सी कितना है 13। अब बताओ आप, तो 5 हमारा बेस हो गया और ये सीधा ही तो खड़ा है, यहाँ 90 डिग्री है, तो देखो ए पे 90 डिग्री है ना, तो ये जो ए सी है बेटा सीधा खड़ा है ना एकदम, तो यहाँ पर बेस जो है 5 हो जाएगा और ए सी क्या हो जाएगा हमारा हाइट हो जाएगा, ठीक है। या फिर इसी को ट्रायंगल को और एक बार घुमा देना तो ट्रायंगल ऐसा बन जाएगा, तब ये 12 हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा, तब ये हाइट हो जाएगा, ये बेस हो जाएगा। यानी जहां पर भी राइट एंगल ट्रायंगल होता है उसमें एक बेस हो जाता है, एक हाइट हो जाता है, ठीक। तो इस तरीके से इसमें हम मान लेते हैं कि 1/2 इंटू, अगर बेस हम मान ले 5 सेंटीमीटर को, 12 क्या हो जाएगा हाइट, ठीक है। तो इसको हम बेस मान लेते हैं A B, A B into height कितना मान लेते हैं ए सी। अब आप समझ पा रहे होंगे, उम्मीद कर रहे हूँ। तो 1/2 इंटू ए बी कितना है 5, ए सी कितना है 12, ठीक है। तो अब 2 से ये 12 कटेगा कितनी बार, 6 बार, ठीक। 5 6 जा 30 और 31 जा 30, Area है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, ऐसे हम फाइंड कर लेंगे, ठीक है। समझ में आया होगा आप लोगों को। अब चलिए एडी पता कर लेते हैं, find the length of AD, ये पता कर लेते हैं। जब एरिया पता चल गया तो हाइट पता चल जाएगा। ऐसा हम लोग क्वेश्चन फोर में कर चुके हैं ना। तो कैसे करते हैं उसको हम, एरिया के फार्मूले के इक्वल में होता क्या है, बेस इंटू हाइट, इसके फार्मूले के इक्वल में जितना एरिया दिया रहता है उसको हम लिख देते हैं। तो एरिया अब हम लोगों को पता चल गया है कि कितना है, थर्टी है, ठीक है। और वन पॉइंट टू तो वन पॉइंट टू ही रहेगा, इंटू बेस की जगह हम क्या लिखेंगे, इसमें एडी वाले में बेस हमारा क्या है, बीसी, ठीक है। तो बेस हो जाएगा बीसी इंटू हाइट, वही जो हमको पता करना है, एडी इक्वल टू थर्टी। अब इनकी वैल्यू लिख देते हैं, यहाँ आगे सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। इनकी जब वैल्यू लिखेंगे तो one upon two into B C हमारा कितना है, थर्टीन, और ए डी ही तो पता करना है, इसको ए डी ही रहने दो, इक्वल टू एरिया कितना दिया हुआ है, थर्टी, ठीक। सेम क्वेश्चन नंबर फोर की तरह है, एरिया पता है और बेस और हाइट में से कुछ पता करना है, तो वन अपॉन, अब डायरेक्ट ए डी इक्वल टू लिख सकते हैं। ए डी इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा, ये है थर्टी, इन सबको उधर लेके चले जाओ तो नीचे वाला ऊपर चला जाएगा, टू जो है ऊपर जाएगा, थर्टीन नीचे आ जाएगा, ठीक। तो थर्टीन से तो नहीं कट रहा है, थर्टीन एक प्राइम नंबर है। देखो एक चीज़ आपको बताता हूँ यहाँ पे मैं, थर्टी टू या सिक्सटी अपॉन थर्टीन, अगर बेटा नीचे टू और फाइव को छोड़कर कोई और प्राइम नंबर आ जाए, जैसे थर्टीन एक प्राइम नंबर है, टू भी प्राइम नंबर, फाइव भी प्राइम नंबर है, सेवन, इलेवन, ये सब, तो टू और फाइव को छोड़कर अगर कोई और प्राइम नंबर आ रहा है, जैसे यहाँ पे थर्टीन आया है, क्या आया है थर्टीन, तो उसको आप डेसिमल में डिवाइड करते चले जाओगे, डेसिमल कभी खत्म ही नहीं होगा, मतलब डेसिमल के बाद के डिजिट खत्म नहीं होंगे, ठीक है। जैसे मैं डिवाइड करके दिखा दे रहा हूँ आपको, सिक्सटी को अगर आप थर्टीन से डिवाइड करें, पहले कितनी बार जाएगा, फोर बार ना, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, कितना बचा एट, पॉइंट लगाओगे जीरो आएगा। अब कितनी बार जाएगा, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव और थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट, कितना बचा टू, जीरो लगेगा, अब वन बार जाएगा, थर्टीन वन जा थर्टीन, कितना बचा सेवन, अब पॉइंट तो लग ही गया है तो जीरो तो बढ़ता ही जाएगा, थर्टीन फाइव जा सेवन सिक्सटी फाइव, ठीक है। ऐसे ही नंबर बढ़ते जाएंगे, खत्म ही नहीं होगा। इसलिए जब नीचे आपका कोई भी प्राइम नंबर आ जाए टू और फाइव को छोड़कर, तो जान लो वो डेसिमल के बाद वाले नंबर खत्म नहीं होंगे, तो यही आंसर लिख दिए करो, sixty upon thirteen centimetre, okay. तो ये हम एडी भी फाइंड कर लिए, एरिया भी पता कर लिए, ये हम नई चीज़ सीखे हैं, इसको थोड़ा ध्यान देना। अब मिलते हैं क्वेश्चन नंबर एट में, तब तक के लिए जय हिंद।